प्लास्टर जो होता है वो न सिर्फ आपके घर का लुक बढ़ाता है बल्कि आपके घर का प्रोटेक्शन भी करता है। तो ऐसे वक्त में एक सवाल जरूर आता है कि प्लास्टर की थिकनेस कितनी होनी चाहिए और तो और उसके रेशो क्या होने चाहिए, यानी कि कितना सीमेंट का इस्तेमाल करना है, कितना सैंड का इस्तेमाल करना है, इन सभी के बारे में दोस्तों हम आज की वीडियो में जानेंगे। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक जरूर कीजिए। तो चलिए हम बढ़ते हैं हमारे मेन पॉइंट की तरफ। अब सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों प्लास्टर की थिकनेस की। अब प्लास्टर की थिकनेस जो होती है वो डिपेंड होती है दोस्तों कि आपका प्लास्टर कौन से टाइप का है, सिंगल कोट है, डबल कोट है, या फिर आप सीलिंग के लिए प्लास्टर कर रहे हो, इंटरनल है या फिर एक्सटर्नल है। इन चीज़ों पर डिपेंड होता है कि प्लास्टर की थिकनेस कितनी आने वाली है। यहाँ पर आपको ये इंपॉर्टेंट पॉइंट समझना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है दोस्तों। फिनिशिंग आने के चक्कर में हम कभी-कभी क्या हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा प्लास्टर का माल जो है दीवार पे मारते हैं। जितनी ज़्यादा प्लास्टर की थिकनेस हो जाएगी दोस्तों, ऐसे वक्त में प्लास्टर गिरने के बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं। खास करके अगर आपकी सीलिंग है और वहाँ पर आपने बहुत ज़्यादा थिकनेस का प्लास्टर किया तो आगे चल के वो जो प्लास्टर है वो गिर सकता है। तो इस वजह से आपको स्टैंडर्ड जो प्रोसीजर है वो पता होनी चाहिए। तो इस वजह से आपको पता होना चाहिए कि IS code अनुसार आपके प्लास्टर की थिकनेस कितनी होनी चाहिए। हालांकि ये जरूरी नहीं कि आपके प्लास्टर की थिकनेस जितनी यहाँ पर बताई गई है उतनी ही लेनी है, क्योंकि ये डिपेंड होता है दोस्तों साइट के कंडीशन पे और तो और आपके काम के ऊपर। अगर आप अपने घर के प्लास्टर की थिकनेस बहुत ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहते तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो कोई भी आप प्लास्टर से पहले वाला जो काम करने वाले हो वो आपको सही से करना है। यानी कि आपकी जो दीवार है, आरसीसी है, इन चीज़ों को आपको सही से करना है। यानी कि बहुत ही ज़्यादा आपका ब्रिक वर्क जो है वो बेंड नहीं होना चाहिए, ईंटें जो है वो आगे पीछे की तरफ नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसी चीज़ें होती है, अगर आपकी दीवार बेंड है, अगर आपके कॉलम बीम्स बेंड है, तो ऐसे वक्त में आपके प्लास्टर को बहुत ज़्यादा माल देना पड़ता है, जो कि अगेन एक अच्छी बात नहीं होती आपके प्लास्टर के लिए। तो इन चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आपको फायदा हो सकता है। पहले अगर हम जानेंगे दोस्तों, सिंगल कोट अगर आपका प्लास्टर है तो उसके लिए आपकी थिकनेस आनी चाहिए 10 से लेकर 15 एम तक, और अगर आपका प्लास्टर डबल कोट है तो ऐसे सिचुएशन में उसकी थिकनेस 20 से लेकर 25 एम तक होनी चाहिए। अगर आपका सीलिंग का प्लास्टर है तो वहां पर आपके प्लास्टर की जो थिकनेस है वो 6 एम से ज्यादा नहीं आनी चाहिए। और जहां तक बात आती है दोस्तों, अगर हम external wall की बात करते हैं तो external wall में आपकी थिकनेस 15 से लेकर 20 एम तक आ सकती है, और जहां पर आपका आरसीसी स्ट्रक्चर आता है वहां पर 6 एम से लेकर 10 एम तक प्लास्टर का माल आता है। अब ये जो थिकनेस है दोस्तों ये टोटली डिपेंड होगी आपका पहले से काम किस टाइप का है। जितना काम अच्छा होगा उतनी थिकनेस आपको मेंटेन रखने में मदद मिलेगी। दोस्तों अगर हम बात करते हैं डबल कोट प्लास्टर की, तो ऐसे सिचुएशन में अगर पहला कोट है तो उसकी थिकनेस आप 12 एम से लेकर 15 एम तक ले सकते हैं, और जो सेकंड कोट है उसकी थिकनेस आप 8 एम से लेकर 12 एम तक रख सकते हैं। तो ये तो हो गई दोस्तों थिकनेस की बात, क्योंकि थिकनेस में आपने देखा होगा कि सीलिंग का जो प्लास्टर है वहां पर थिकनेस कम बताई गई है। और तो और आपको इस चीज का भी ध्यान देना है कि आप जहां पर आपके कॉलम्स और दीवारें जहां पर जॉइंट्स आते हैं वहां पर आपको फाइबर मेश का इस्तेमाल करना है, और तो और जहां पर आपके आरसीसी मेंबर है वहां पर आपको अच्छे से हैकिंग कर लेनी है, जिसे कि टकाई कहते हैं। इन चीजों को आपको करके लेना है जिससे कि प्लास्टर को अच्छी खासी ग्रिप मिल सके।
तो दोस्तों ये तो हो गई थिकनेस की बात। अगर हम बात करते हैं दोस्तों ratio की, तो ratio जो है plaster में वन एस टू थ्री से लेके वन एस टू सिक्स तक का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये क्या होता है वन एस टू थ्री और वन एस टू सिक्स, इसके बारे में हम पहले जानेंगे। जनरल जो ratio इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों plaster के लिए वो किया जाता है वन एस टू फोर। यहाँ पर वन जो है वो है सीमेंट और फोर जो है वो है सैंड। तो इस प्रोपोर्शन में आपको लेना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं दोस्तों वन एस टू फोर की, अगर आपका external plaster है तो इसके लिए आपको वन एस टू फोर के तरफ जाना चाहिए। और तो और अगर आपकी सीलिंग है तो वहां पर आप वन एस टू फोर के तरफ जा सकते हैं। और तो और बहुत सी जगहों पे दोस्तों वन एस टू थ्री का भी इस्तेमाल किया जाता है सीलिंग के plaster के लिए। पर आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, अगर आप बहुत ज़्यादा रिच मिक्स बनाते हैं तो ऐसे वक्त plaster को क्रैक आने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस वजह से वन एस टू फोर का प्रोपोर्शन जो है वो सफिशिएंट साबित हो सकता है आपके plaster के लिए। अगर हम बात करते हैं दोस्तों वन एस टू फाइव की, तो वन एस टू फाइव जो है आपका ब्रिक वर्क का मोटर जो है उसमें और इंटरनल plaster के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और जहां पर बात आती है दोस्तों वन एस टू सिक्स के प्रोपोर्शन की, तो वन एस टू सिक्स का प्रोपोर्शन जो है दोस्तों वो भी इंटरनल plaster के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर और एक चीज समझना जरूरी है दोस्तों, जितना इंपॉर्टेंट होता है सीमेंट और सैंड उतना इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों पानी। दोस्तों एक बार अगर आप माल बना लेते हैं तो बार बार उसमें पानी बिल्कुल भी मिक्स मत कीजिए। और तो और ऐसा नहीं कि अगर आपने अभी माल बना के रखा है और खाना खाने को चले गए और एक दो घंटे बाद उस माल का इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे उसकी स्ट्रेंथ पर इफेक्ट गिरता है। तो जितना फ्रेश आप अगर मोटर का इस्तेमाल करते हैं तो उतना ही ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है आपके plaster के लिए। और तो और दोस्तों plaster में बहुत सारे केमिकल का भी इस्तेमाल किया जाता है जो कि plaster की ड्यूरेबिलिटी और स्ट्रेंथ बढ़ाने में उसकी बहुत ही ज़्यादा मदद करते हैं, तो उनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ पॉइंट्स थे जो कि plaster की थिकनेस और ratio से रिलेटेड थे। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कैसे चलेगा। और आपके कोई अनमोल सवाल या फिर सुझाव हो तो जरूर कमेंट कीजिए। ये वीडियो अगर आपको बहुत ज़्यादा ही अच्छी लगी हो तो ज़रूर इसे शेयर कर दीजिए। तो मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।